तो हेलो गाइस, तो welcome back to our YouTube channel tricker Amit. तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा, अगर आपका Facebook Account भूल चुके हो आप कि आपका कौन सा Facebook Account है, तो उस Facebook Account को मैं रिकवर करने का ट्रिक बताऊंगा। देखो होता क्या है, अभी से पहले कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि आप सब फेसबुक पासवर्ड भूल जाते हो तो उसे आपको रिकवर कैसे करना है, ये सब कुछ तो मैं बताते ही रहता हूँ। लेकिन एक नया अजीब अजीबो गरीब ऐसे कमेंट आ रहे थे, लोग बोल रहे हैं कि भैया मैं अपना फेसबुक का अकाउंट ही भूल चुका हूँ, मुझे नहीं पता कि मेरा अकाउंट कौन सा है और वो फेसबुक पे सर्च करने के बाद भी नहीं आता है। तो मैंने सोचा अपने सब्सक्राइबर को हेल्प करने के रिगार्डिंग एक वीडियो बनाया जाए, तो ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपका Facebook Account आप भूल चुके हो उसे आप कैसे फॉरगेट कर सकते हो, आप अपने अकाउंट में कैसे लॉगिन हो सकते हो। तो वीडियो को कंटिन्यू वॉच करना, अभी मैं आपको वो ट्रिक बताने वाला हूँ। लेकिन गाइस उससे पहले कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले तो यार वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगता है ऐसे वीडियो बनाने में। तो आपको सिर्फ एक सेकंड लगेंगे वीडियो को लाइक करने में, तो प्लीज़ यार कर दिया करो लाइक। तो आपको करना क्या है यार, आपको सबसे पहले तो गूगल क्रोम ब्राउज़र या फिर किसी भी तरह का कोई ब्राउज़र पे आना है, वहाँ पे आपको डायल करना है फॉरगेट एफ बी अकाउंट, आपको ये चीज़ सर्च करने हैं। इसके बाद जब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, नीचे में ले चलता हूँ मैं आपको, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा forget password can't log in Facebook, या फिर देखो एक सिंपल सी आप और कुछ भी सर्च कर सकते हो, जैसे कि सिर्फ फेसबुक डॉट कॉम भी डाल सकते हो, सिर्फ फेसबुक आपको सर्च करना है। इसके बाद आपको ऑफिशियल पेज पे जाना है। जब आप ऑफिशियल पेज पे फेसबुक का आओगे, वहाँ पे आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पे हिंदी में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, आपको समझाने में भी आसानी होगा। सो यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर पासवर्ड अगर याद है तब तो आप डाल के लॉगिन कर सकते हो, और पासवर्ड नहीं याद है तो पासवर्ड भूल गए हो, इसके ऊपर क्लिक करके पासवर्ड को रीसेट भी कर सकते हो। लेकिन आप अपना अकाउंट भी भूल चुके हो तो देखो ऐसे में भी आपको करना क्या है, ऐसे में भी आपको पासवर्ड भूल गए, इसके ऊपर आपको क्लिक करने हैं। इसके बाद जो है वो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर जो कुछ भी है वो आपको डालना होगा, और उसके बाद आपको सर्च करे के ऊपर क्लिक करना होगा। सो यहाँ पे मैं अपना फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। फ़ोन नंबर डालने के बाद यहाँ पे सर्च करे के ऊपर क्लिक करना है। इतना करने पे आपका अकाउंट इस तरह से आ जाएगा। सो यहाँ पे आपको देख सकते हो मेरे पास दो खाता यहाँ पे दिखा रहा है, मेरा दो फेसबुक का अकाउंट है, लेकिन मुझे जो अकाउंट है वही अकाउंट को लाना है वापस। यहाँ पे ये TrickerAmit का जो फेसबुक यूज़र है ये मेरा अकाउंट है, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, यह मेरा खाता है। अब इसके ऊपर जैसे ही मैंने क्लिक किया, यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है कि हमें ईमेल कोड भेजें, मतलब ईमेल द्वारा एक कोड भेजें।
जिससे हम जो है वो लॉगिन कर सकें हम अपने Facebook account को। तो यहाँ पे लॉगिन करना काफ़ी आसान है, ईमेल पे हमें कोड मिल जाएगा। लेकिन मान लो कि यहाँ पे आपका जो है वो ईमेल आईडी नहीं है, तो ऐसे में करना क्या है, यहाँ पे क्या अब इन्हें एक्सेस नहीं कर सकते, तो यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करके आपको नेक्स्ट पेज के ऊपर जाना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे नया ईमेल डाल के कंफर्म कर देना है नया ईमेल के एड्रेस को। इसके बाद आपको फेसबुक टीम आपका अकाउंट आपसे चैट वैट करने के बाद जो है वो रिकवर करके देगा। लेकिन यहाँ पे हमारे पास इसका ईमेल एड्रेस है, तो फिलहाल मैं यहाँ पे इस ईमेल एड्रेस पे कोड जो है वो ले लेता हूँ। सो यहाँ पे हम जारी रखे के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे मैं कोड को फॉरगेट करवा लेता हूँ। यहाँ पे हमारे ईमेल एड्रेस पे कोड आया होगा। सो ये कोड जैसे ही आता है तो हम अपना कोड को यहाँ पे डाल के आपको दिखा देते हैं कि आपको आगे का प्रोसेस कैसे करना है। सो अभी हम थोड़ा सा वेट करते हैं जब तक कि हमारा जो है वो पासवर्ड सॉरी हमारा जो ओटीपी यहाँ पे आ ना जाए। हमारा ओटीपी आ चुका है तो हम अपना डाल देते हैं। सो मैंने अपना यहाँ पे कोड डाल दिया। इसके बाद यहाँ पे जारी रखे के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। सो इसके बाद यहाँ पे देखो एक नया पासवर्ड का ऑप्शन आ चुका है, हम एक नया पासवर्ड यहाँ पे डाल सकते हैं। सो यहाँ पे चलो हम एक नया पासवर्ड सेट कर लेते हैं। सो मैंने अपना यहाँ पे एक पासवर्ड डाल चुका हूँ और यहाँ पे ये हमारा पासवर्ड जो है वो काफ़ी मजबूत मतलब स्ट्रॉन्ग है। सो इसके बाद यहाँ पे जारी रखे के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे जो है वो हम अपना पासवर्ड को सेव नहीं करना चाहते तो यहाँ पे हम कैंसिल करके जारी रखे के ऊपर क्लिक कर दिए हैं। सो यहाँ पे अब हम अपने Facebook account में लॉगिन हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पे एक लॉगिन कोड हमसे पूछा जा रहा है जो हमारे अकाउंट पे हमारे जो फ़ोन नंबर है या फिर ईमेल एड्रेस है उस पर ही जाएगा। लेकिन गाइज देखो बहुत केसेस में होता क्या है, आपको ये लॉगिन कोड मिलता नहीं है और आप अपने Facebook account को लॉगिन नहीं कर पाते हो। तो ऐसे में आप कमेंट कर देना, मैं टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का एक वीडियो लेके आऊँगा जहाँ पे मैं इसे बाईपास करने का ट्रिक बताऊँगा। अभी फ़िलहाल देख सकते हो लॉगिन कोड मांग रहा है, मैं यहाँ पे कोई कोड नहीं डालूंगा, फिर भी हमें ये जो है वो बाईपास हो जाएगा। देख लेना यहाँ पे आप ध्यान से देखो, मैं कोड नहीं डाल रहा हूँ और हमारा ये पेज जो है वो अपने आप हट जाएगा। सो यहाँ पे अभी हम थोड़ा सा वेट करते हैं जब तक कि हमारा पेज हट ना जाए। हट चुका है गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पे। सो ये मैंने कैसे किया ये सब कुछ मैं उस वीडियो में बताऊंगा जब मैं आपको दूंगा वो वीडियो जिससे आपको फॉरगेट जो, अ, जिससे आपको जो है वो गूगल ऑथेंटिकेशन का जो लगा हुआ था वो आपको हटाने का वीडियो दूंगा, उसमें आपको बताएंगे कि कैसे करना है। सो इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे देखो मैं अपना Facebook account में जो है वो लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ पे आप देख लो, यहाँ थोड़ा सा नेटवर्क इशू हो रहा है इसीलिए ये पेज अच्छे तरह से दिखा नहीं रहा है, लेकिन थोड़ा सा हम वेट करते हैं। देख लो आ चुका है। तो गाइस आप देख सकते हो हमारा Facebook account अब रिकवर हो चुका है। मैं अपने Facebook account में लॉगिन हूँ। तो आप भी इस तरह से Facebook account में लॉगिन हो सकते हैं हमारा इस वीडियो को देख करके। सो I hope guys कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा यार, तो वीडियो को लाइक शेयर करना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना, मैं आपको रिप्लाई कुछ ही सेकंड बाद जरूर दे दूँ।